जिंदगी में इंसान अगर एक रास्ता अपना लेता है और वह है साधना का रास्ता, तो इंसान को सिद्धि मिल जाती है। किसी भी व्यक्ति को सिद्धत्व तक पहुंचना है, किसी भी व्यक्ति को अरिहंत बनना है, किसी भी व्यक्ति को तीर्थंकर बनना है, किसी भी व्यक्ति को अपने जीवन में निर्वाण के अंतिम क्षण का स्पर्श पाना है और किसी भी व्यक्ति को अपने जीवन में अगर मोक्ष और मुक्ति को प्राप्त करना है तो याद रखना, गुनगुने प्रयास कभी परिणाम नहीं देते हैं। जैसे गुनगुना पानी कभी भाप नहीं बनता, ऐसे ही गुनगुने प्रयास इंसान को कभी मोक्ष, मुक्ति और निर्वाण तक नहीं ले जा सकते हैं। मुक्ति, निर्वाण और मोक्ष को प्राप्त करने के लिए इंसान को खुद को तपाना पड़ता है, खुद को लगाना पड़ता है, खुद को उस दिव्य मार्ग का अनुगामी बनाना पड़ता है, उसका पथिक बनाना पड़ता है। और जिससे व्यक्ति साधना के दिव्य मार्ग पर अपने कदम बढ़ाता है, जिससे व्यक्ति सिद्धत्व की दिव्य राह पर अपने कदम बढ़ाता है, उस मार्ग का नाम है ध्यान का मार्ग। ध्यान तो वो यान है, ध्यान तो वो, वो यान है जिससे व्यक्ति मुक्ति और सिद्धत्व की ओर अपने कदम बढ़ाता है। हम जब कभी मंदिरों में जाते हैं, तीर्थंकरों के मंदिरों में जाते हैं और वहां पर हम जब भी तीर्थंकरों की प्रतिमाओं के दर्शन करते हैं, चाहे वे प्रतिमाएं जैन धर्म में श्वेतांबर परंपरा की प्रतिमाएं हों और चाहे वो दिगंबर परंपरा की प्रतिमाएं हों, पर एक बात सामंजस्य मिलती है, हूबहू 2500 साल पहले भी जितनी भी तीर्थंकरों की प्रतिमा बनी वैसी बनी, आज जो बन रही है वैसी बनेगी, और 2500 साल के बाद भी इस धरती पर तीर्थंकरों की जब प्रतिमाएं बनेगी, उनकी एक ही मुद्रा होती है और वो होती है ध्यानमयी मुद्रा। कौन सी मुद्रा? ध्यानमयी मुद्रा। हाँ मेरे भाई, जब भी किसी व्यक्ति को तीर्थंकर बनना होता है, अरिहंत और सिद्ध बनना होता है, उस हर व्यक्ति को ध्यान का सहारा पकड़ना पड़ता है। चाहे भगवान श्री आदिनाथ ने साधना की हो, चाहे भगवान श्री शांतिनाथ ने साधना की हो, चाहे भगवान श्री नेमिनाथ ने गिरनार की धरती पर साधना की हो, और चाहे भगवान श्री पार्श्वनाथ ने सम्मेद शिखर की धरती पर साधना की हो, और चाहे भगवान श्री महावीर ने अंग वंग कलिंग में अपनी साधना की हो, पर जिसने जब जहां साधना की, उन्होंने साधना का एक ही मार्ग चुना। इसलिए आज तक अगर लाखों लाख करोड़ों करोड़ों मूर्तियां इस दुनिया भर में तीर्थंकरों की मिलती है, पर ऐसी एक भी तीर्थंकर की मूर्ति नहीं है जिसकी मुद्रा आशीर्वाद में हो। समस्त तीर्थंकरों की मूर्तियां और उनकी मुद्राएं एक ही मुद्रा में मिलती है, और वह है ध्यान की मुद्रा। क्योंकि तीर्थंकरों ने तीर्थंकरत्व, अरिहंतों ने अरिहंतत्व, सिद्धों ने सिद्धत्व अगर प्राप्त किया तो एकमात्र ध्यान से प्राप्त किया। अप्पा सो परमप्पा, आत्मा ही परमात्मा का स्वरूप लेती है, और इस आत्मा को परमात्मा का स्वरूप बनने में एक चीज काम करती है, वो है ध्यान।
ध्यान का वो यान होता है जिससे व्यक्ति सवार हो जाए तो मन की शांति को हासिल करता है, चित्त की वृत्तियों से अपने आप को ऊपर उठा लेता है, मानसिक संताप से अपने आप को ऊपर उठा लेता है, संसार में पलने वाले राग द्वेष की धारा को अपने आप से मुक्त कर लेता है। वो राग से ऊपर उठकर विराग में आता है, विराग से ऊपर उठकर वैराग्य में आता है, और वैराग्य की ओर बढ़े हुए चरण ही एक दिन वीतरागता की ओर कदम बढ़ा देते हैं। आत्मा की तीन स्थितियां होती है। पहली स्थिति होती है बहिरात्मा, दूसरी स्थिति होती है अंतरात्मा, और तीसरी स्थिति होती है परमात्मा। बहिरात्मा वो है जिसको केवल संसार के राग रंग ही अच्छे लगते हैं, जिसको केवल दुनियादारी ही अच्छी लगती है, जिसको संसार की भौतिकताएं अच्छी लगती है, जिसको जमीन, जिसको वस्त्र, जिसको भोग, जिसको संसार की वस्तुएं, जिसको जमीन, जायदाद, धन, संपत्ति, दौलत, यही सब अच्छी लगती है। वो हमेशा बाहर में जीता है, वो बाहर के राग रंग में जीता है। कभी इससे प्रेम करता है, कभी उससे प्रेम करता है, कभी अपने अहंकार का पोषण करता है, कभी किसी से हाथ मिलाता है, कभी किसी का हाथ छीनता है, कभी किसी का मित्र बनता है, कभी किसी का शत्रु बनता है, कभी किसी के निकट जाता है, कभी किसी से दूर जाता है। ये जो बाहर बाहर की प्रवृत्तियां व्यक्ति की पलती रहती है, संसार में जन्मता है, संसार में जीता है और संसार में ही मरकर अपनी जिंदगी को पूरी कर लेता है। भगवान कहते हैं वो बहिरात्मा है। वो हर समय बाहर बाहर में जीता है, उसे बाहर की दुनिया अच्छी लगती है, बाहर के सुख उससे अच्छे लगते हैं, बाहर की सुविधाएं उससे अच्छी लगती हैं, बाहर का सम्मान उसे अच्छा लगता है। लेकिन एक कदम और आगे बढ़ता है। बहिरात्मा जब अंत में मुक्ति की व्यवस्था करना चाहता है तो उसे बहिरात्मपन से मुक्त होना होता है और अंतरात्मा में प्रवेश करना होता है। भगवान कहते हैं ध्यान करने के लिए हर किसी व्यक्ति के लिए अनिवार्य शर्त है बहिरात्मपन से बाहर निकल, अंतरात्मा में प्रवेश कर और परमात्मा का ध्यान कर, तो साधना और सिद्धि को उपलब्ध हो जाएगा। क्या कर? बहिरात्मपन से बाहर निकल। जो इंद्रियां हमेशा बाहर जीती रही, हमने बाहर के संवाद सुने, हमने बाहर के दृश्य सुने, हमने बाहर की बातें सुनी, हम भीतर की आवाज तो सुन ही नहीं पाए। रस गगन गुफा में अमी झरे और बिन बाजा झंकार उठे। जो भीतर का आनंद है, जो भीतर का झंकार है, जो भीतर की गुफा है, जो भीतर की आत्मानंदी जो व्यक्ति की चेतना की उपलब्धि होती है, इंसान की वहां तक पहुंच नहीं बन पाती। वो बाहर की प्रवृत्तियों में बचपन जीता है, बाहर की प्रवृत्तियों में जवानी जीता है और बाहर की प्रवृत्तियों में बुढ़ापा पूरा कर देता है। बचपन उसका बीत जाता है खिलौनों में, जवानी बीत जाती है पत्नी और पैसे में, बुढ़ापा बीत जाता है पोते पोतियों में। आदमी अपनी आत्म कल्याण की व्यवस्था तो कर ही नहीं पाता। बचपन में वो खिलौनों में जी रहा था, जवानी में पत्नी के लिए जी रहा था, धन के लिए जी रहा था, व्यापार व्यवस्था के लिए जी रहा था, और बुढ़ापा आते आते मन बन गया, मैं अपने पोतों के लिए व्यवस्था कर दूं, मैं अपने दोहितों के मायरे की लिए व्यवस्था कर दूं, मैं अपने पड़पोतों के लिए व्यवस्था कर दूं, मैं अपने अपने भतीजों के लिए व्यवस्था कर दूं, मैं अपने बच्चों के लिए पांच बच्चे हैं तो पांच प्लॉट बना दूं, और बच्चों के भी तो तीन पोते हैं उनके लिए भी तीन अलग अलग प्लॉट दे दूं। भाई मैंने सबकी व्यवस्था कर ली। बूढ़ापे में जब आदमी कहता है ना, बाप जी मैंने सब व्यवस्थाएं कर दी, पूछता हूं क्या कर दी, पोतों के लिए भी प्लॉट कर दिए बाप जी, बच्चों के लिए भी प्लॉट कर दिए बाप जी, उनके लिए भी कर दिए। तब मुझे लगता है ओ जीव कितना अज्ञानी है, जीव कितना मिथ्यात्व में जीता है, जीव कितना बहिरात्मपन में जीता है। जन्म से लेकर मृत्यु तक की उसकी धारा केवल बाहर की व्यवस्थाओं में जीते रह जाती है। अंतिम क्षण तक भी आदमी यही सोचता है मैंने सबकी व्यवस्था कर दी, मैंने सबकी व्यवस्था कर दी, पर उसे यह नहीं पता सबकी व्यवस्था करने वाला एक अपनी आप की तो अभी तक व्यवस्था कर ही नहीं पाया। अपनी शांति की व्यवस्था, अपनी सदगति की व्यवस्था मेरे भाई मरने के बाद उठावने में मंच पर आकर उन्हीं के लिए आत्म शांति की प्रार्थना करनी पड़ती है। जो जीते जी अपनी शांति की व्यवस्था नहीं कर लेते, जो जीते जी आत्म शांति का आनंद नहीं ले लेते, जो जीते जी भीतर की शांति का आनंद नहीं ले लेते। इसलिए महापुरुष कहते हैं सामान्य व्यक्ति जब जाता है तो उसके लिए आत्म शांति की प्रार्थना करो, लेकिन जब साधक व्यक्ति जाता है उसकी आत्म शांति की व्यवस्था वो लोगों के भरोसे छोड़कर नहीं जाता, वो अपनी शांति की व्यवस्था खुद करके जाता है, वो अपनी सदगति की व्यवस्था खुद करके जाता है, वो अपनी आत्म शांति की व्यवस्था खुद करके जाता है। उसे लोगों के भरोसे अपनी आत्म शांति की व्यवस्था नहीं करनी पड़ती। मैंने कहा पहला शब्द बहिरात्मा, जीव बाहर बाहर जीता है, बाहर की व्यवस्थाओं में जीता है। तीस साल का व्यक्ति संसार में आसक्त रहे बात जमती है, चालीस साल का व्यक्ति भी संसार में अनुरक्त रहे बात जमती है, अरे पचास साल का व्यक्ति भी संसार की धारा में रहे तो बात जमती है। लेकिन सत्तर और अस्सी साल का व्यक्ति भी सीनियर सिटीजन में आने के बाद भी और अगर वही संसार की धारा में बहता रहता है, वही धंधा पानी व्यापार में जीता रहता है, वही बच्चों के भरण पोषण की व्यवस्था में लगा रहता है, वही उनकी चिंता में डूबा रहता है, तो भगवान कहते हैं सोचो अपनी आत्मा का कल्याण कब करोगे। हे जीव निर्णय करो अपनी आत्मा का कल्याण कर-, करोगे। अरे जो तुम्हारी उम्र वानप्रस्थ की आ गई है, जो हमारी उम्र संन्यास की आ गई है, अगर उस उम्र में भी हम वही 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 संसार की धारा में बहते रहेंगे। और ये गजब होता है, एक आदमी की पहली पत्नी मर गई, दूजी ले आया, दूजी मर गई, तीजी ले आया, तीजी मर गई, और जब चौथी लाने का बंदोबस्त करने लगा तो किसी संत ने कहा जीव सोच, एक के मरने पर दूजी लाया, दूजी के मरने पर तीजी लाया, पर जिस दिन तू खुद मरेगा तब तेरी आत्म शांति की व्यवस्था तूने क्या की। तो हम सभी लोगों को यह आत्मचिंतन करना पड़ेगा कि मेरे जीवन की शांति की व्यवस्था क्या मेरे मरने के बाद जब उठावना होगा, जब मेरी तस्वीर लगेगी, जब फूल रखे जाएंगे, जब एक माइक लगेगा और जब लोग आके कहेंगे हे भगवान उनको आत्म शांति देना, हे भगवान उनको आत्म शांति देना, हे भगवान उनको आत्म शांति देना। मेरे भाई इतनी कमजोर, इतनी कायरपन की जिंदगी जीकर मत जाना कि हमारी आत्म शांति की व्यवस्था कोई दूसरा करे। जब हमने मकान की व्यवस्था खुद की, पत्नी बच्चे परिवार की व्यवस्था खुद की, धन दौलत जमीन जायदाद की व्यवस्था खुद की, तो आत्म शांति की व्यवस्था दूसरा कैसे करेगा?
आओ हम कदम बढ़ाते हैं। जब जिंदगी में सारी व्यवस्थाएं हमने की तो अपनी शांति की व्यवस्था, अपनी सद्गति की व्यवस्था, अपनी आनंद की व्यवस्था हम खुद करेंगे। और मैं विशेषकर उन सब लोगों से कहना चाहूंगा जिन्होंने वानप्रस्थ जिंदगी का एक पड़ाव अपने आप में पा लिया है और जो साठ के पार हो गए हैं, मैं उन सभी लोगों से जीवन का ये पाठ पढ़ाना चाहूंगा, आओ अब तो अपनी आत्म कल्याण की व्यवस्था करो। अब राग द्वेष की धारा से अपने को बाहर निकालो, अब संसार की लिप्तता से अपने आप को ऊपर उठाओ। अब कीचड़ में बहुत धंस गए मेरे भाई, अपनी जीवात्मा को कमल का स्वरूप दो और कीचड़ से बाहर निकलो। जी लिए, पत्नी के लिए जी लिए, बच्चों के लिए जी लिए, परिजनों के लिए जी लिए, बाल गोपाल के लिए जी लिए, धंधे पानी के लिए जी लिए, जमीन जायदाद के लिए जी लिए, अब तो अपने आप के जीवन की व्यवस्था कर लो। और एक बात ध्यान रखना, मन की शांति, जीवन की शांति, जीवन का आनंद कहीं बाहर के निमित्तों से नहीं मिलता है। जीवात्मा को जब भी मिलता है भीतर से मिलता है। मुझे याद है एक संत जिसके जंगल में कुटिया थी, चारों तरफ कुछ भी नहीं था, घनघोर जंगल में उसकी कुटिया थी और कुटिया में उसकी चारपाई सैया लगी हुई थी, वो वहीं रहता था। एक दिन पता नहीं अचानक उसने रात को एक सपना देखा और सपने में उसने देखा कि यहां से तीन मील दूर नदी है, नदी के ऊपर पुल है, पुल के उस पार एक बिजली का खंबा है और बिजली के खंबे के नीचे खूब सारा धन गड़ा हुआ है। क्या क्या देखा याद करो। जंगल में सोए हुए उस संत ने एक सपना देखा कि यहां से तीन मील दूर क्या है, नदी है, नदी पर पुल है, पुल के उस पार बिजली का खंबा है और बिजली के खंबे के पास में बहुत सारा धन गड़ा हुआ है। संत को लगा एक दिन सपना आया, आ गया होगा, पर अगले दिन रात को फिर वापस वही सपना आया। संत ने फिर नेगलेक्ट किया, पर तीसरे दिन रात को वापस वही सपना आया और तब संत को लगा जरूर इस सपने में कोई खासियत है, जरूर वहां कोई धन गड़ा हुआ है, मैं जाता हूं सपने की सच्चाई पता करके आता हूं और अगर धन गड़ा हुआ है तो निकाल के लाता हूं। संत रवाना हुआ, तीन मील चला, वास्तव में नदी आ गई, नदी पर पुल, पुल के पार बिजली का खंबा, पर चौंक पड़ा क्योंकि वहां जाकर कुछ न कर न पाया, क्योंकि ठीक उसी बिजली के खंबे के पास एक चौकीदार खड़ा था। संत पहले दिन भी गया, संत दूसरे दिन भी गया, संत तीसरे दिन भी गया और लगातार तीन दिन जब जाता रहा और तीनों दिन वहीं पर चौकीदार को खड़े देखा तो उसने, चौकीदार ने संत को अपने पास बुलाया, कहा महाराज इधर आओ, आप परसों भी आए थे, आप कल भी आए थे, आप आज भी आए हैं, बात क्या, आप रोज क्यों आ रहे हैं यहां पर और आकर के यहां काफी देर तक खड़े रहते हैं, मुझे देखते रहते हैं, निकल जाते हैं, बात क्या है? संत ने कहा भाई क्या बताऊं, मैं रोज एक सपना देख रहा हूं। कि क्या? कि सपना में यह देख रहा हूं कि मैं जहां रहता हूं वहां से तीन मील दूर नदी है, ये रही नदी, नदी के ऊपर पुल है, ये रहा पुल, पुल के पार बिजली का खंबा है, ये रहा खंबा, और खंबे के नीचे खूब सारा धन गड़ा हुआ है।
जैसे ही चौकीदार ने यह सुना, उसे बड़ी जोर की हंसी आई और उसने कहा, महाराज क्या गजब है, तीन दिन से आप रोज सपना देख रहे हैं और तीन दिन से मैं भी एक सपना देख रहा हूं। कहा, बोल बेटा तू क्या सपना देख रहा है? कहा, महाराज मैं ये सपना देख रहा हूं कि यहां से ठीक तीन मील दूर एक कुटिया है, कुटिया में एक चारपाई है और चारपाई के ऊपर एक संत सोता है और उस चारपाई के नीचे खूब सारा धन गड़ा हुआ है। संत ने जैसे ही सुना वो चौंका, ओ सच्ची? अरे महाराज एक दिन पहले भी देखा, परसों भी देखा, तरसों भी देखा, लगातार तीन दिन से मैं सपना देख रहा हूं कि यहां से तीन मील दूर एक संत की कुटिया है, कुटिया में चारपाई है, चारपाई में हूबहू आप जैसे चेहरे वाला संत रोज मैं देख रहा हूं और वो संत सोता है और उसके नीचे धन गड़ा हुआ है। संत को जीवन का ज्ञान मिल गया। तत्वमसि, वह तू है, तू जिस धन के तलाश कहीं और कर रहा है। कस्तूरी कुंडली बसे, अरे जिस कस्तूरी के तलाश में हिरण पूरे जंगल को खाक छान मारता है, वो कस्तूरी और के नहीं, इंसान के अपने भीतर है। और तब ये जीवन का ज्ञान संत को मिल गया कि मैं जिस धन की, जिस आत्मधन की तलाश कर रहा हूं, वो धन कहीं और नहीं, मेरे भीतर है। पहले हमें इस सत्य को जानना होगा, इस सत्य को अपने भीतर में उतारना होगा कि वह और कहीं नहीं, कहां है, मेरे भीतर है। हमें अपना पहचानना होगा कि शांति कहीं और नहीं, मेरे भीतर है। साधना का दिव्य मार्ग कहीं और नहीं, मेरे भीतर है। मुक्ति का पवित्र मार्ग कहीं और नहीं, मेरे भीतर है। परमात्मा कहीं और नहीं, मेरे भीतर है। तत्वमसि, वह मेरे भीतर है। कस्तूरी कुंडल बसी, वह कस्तूरी मेरे भीतर है। यह सत्य का एहसास करना होगा। कहते हैं सूफी फकीर राबिया वसी, जैसे जैन धर्म में चंदन बाला का महत्व है, वैसी सूफी फकीरों की परंपरा में राबिया वसी का महत्व है। बड़ी महान साध्वी कहलाती है। कहते हैं एक दिन वो अपनी कुटिया के बाहर बैठी थी कि तभी उधर से कुछ संत गुजरे और राबिया ने पूछा, संतों पधारो, स्वागत है, कहां जा रहे हो? उन फकीरों ने कहा, सूफी फकीरों ने कहा, हे राबिया, हम लोग भगवान की तलाश में जा रहे हैं, जंगल में जा रहे हैं, ईश्वर की तलाश करने जा रहे हैं, भगवान को पाने के लिए, भगवान की तलाश करने के लिए हम जा रहे हैं। राबिया ने कहा, वो तो ठीक है, पर एक काम करो भाई मेरा। कि बोलो माँ क्या काम करूं? कि मेरी सुई खो गई है और थोड़ा थोड़ा अंधेरा हो रहा है, मुझे सुई नजर नहीं आ रही है, थोड़ा तुम लोग मदद कर दो, मेरी सुई मुझे दिला दो। संतों ने कहा, रुको रुको राबिया, तुम आराम करो, तुम तो वैसे भी बूढ़ी हो गई, तुम्हें कहां नजर आएगी, हम ढूंढ कर देखे हैं। और वो छह सात संत पंद्रह मिनट तक लगातार इधर उधर यहां वहां चारों ओर सुई की तलाश करते रहे, पर सुई मिली नहीं। तब एक संत ने पूछा, राबिया जरा एक बात का जवाब दो, तुम्हारी सुई लगभग गिरी कहां थी? तो राबिया ने कहा, आ, गिरी तो कुटिया के अंदर थी। और संतों ने कहा, राबिया, हम तो समझते थे तुम बड़ी आत्मज्ञानी हैं, बड़ी शास्त्रों की ज्ञानी हैं, बड़ी दिव्य ज्ञान के धनी हैं। अरे आज पता लगा ज्ञान नाम की चीज नहीं है। अरे जब सुई तुम्हारी कुटिया में खोई है तो बाहर में बेवजह मेहनत क्यों करा रही हो? हम इतनी देर से ढूंढ रहे हैं बाहर में और तुम ये नहीं बता सकते थे कि सुई अंदर खोई है। राबिया ने कहा, भाई संतों, सुई तो अंदर खोई थी, पर क्या बताऊं अंदर थोड़ा अंधेरा है ना, इसलिए मैं बाहर खोज रही हूं। संतों ने कहा, राबिया, जीवन भर याद रखना, बाहर अंधेरा हो या प्रकाश हो, पर एक बात तय है, सुई वहीं मिलेगी जहां पर खोई थी। राबिया ने उन संतों को जीवन का आत्मज्ञान देते हुए कहा, मेरे प्यारे संतों, सुई तो मैं कभी की खोज लूंगी, पर मैं तुमको जीवन का पाठ पढ़ा रही हूं। जब सुई जहां खोई है वहीं मिलेगा, चाहे वहां अंधेरा हो। तो याद रखना, जब ईश्वर जहां बैठा है, परमात्मा जहां बैठा है, वहीं मिलेगा। तुम जब आंख बंद करके भीतर उतरोगे तो तुम्हें लगेगा कि भीतर अंधेरा है, पर घबराना मत, जो चीज जहां खोई है आखिर वो बोलो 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 वहीं ही तो मिलेगी। जो चीज जहां खोई है आखिर वो वहीं तो मिलेगी। ये जो साधना का मार्ग है, ध्यान का मार्ग, मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूं, पहला सत्य ये स्वीकार कीजिए, वह मेरे भीतर है। क्या? वह मेरे भीतर है। ब्रह्मांड की दिव्य शक्तियां मेरे भीतर है। ब्रह्मांड में जो पंच महाभूत है, क्षित जल पावक गगन समीरा, पंचभूत रचित अधम शरीरा, ये जो ब्रह्मांड में पंच महाभूत है, ये पांच महाभूत ब्रह्मांड के, इन सब की इकाई इंसान एक है। ब्रह्मांड में क्या क्या है? पानी है, मनुष्य के भीतर पानी है। ब्रह्मांड में आकाश है, मनुष्य के भीतर आकाश है। ब्रह्मांड पूरा मिट्टी से बना हुआ है, मनुष्य का शरीर मिट्टी से बना है। ब्रह्मांड में पूरा जल भरा हुआ है, मनुष्य में जल है। ब्रह्मांड में अग्नि भरी है, मनुष्य के भीतर अग्नि भरी है। मेरे भाई, पंच महाभूत मनुष्य के भीतर है, इसलिए एक मनुष्य पूरे ब्रह्मांड की इकाई है। एक मनुष्य पूरे ब्रह्मांड की इकाई है। एक मनुष्य में सब कुछ समाया है। जो कुछ ब्रह्मांड में है, जो कुछ ब्रह्मांड में है, वो सब हमारे सत्व में है, हमारे भीतर समाया हुआ है, सब वहीं विलीन हो जाता है। इसलिए आपको मालूम है, इंसान के जीवन की यात्रा दो किलो से शुरू होती है, ढाई किलो से शुरू होती है, और इंसान के जीवन का समापन होने के बाद वापस ढाई किलो राख और हड्डियां ही हिस्से में आती है। जितने किलो से जीवन शुरू होता है उतने किलो पे जाकर जीवन खत्म होता है, और बार बार यही यात्राएं चलती रहती है। आत्मा न जन्मती है न मरती है। मां के कोख से जन्म लेने पर भी उसका जन्म नहीं होता, और शमशान के द्वार से गुजर जाने के बाद भी उसकी कभी मृत्यु नहीं होती। वो जन्मने से पहले भी थी, वो मृत्यु के बाद भी रहती है। इसलिए न जन्म है न मृत्यु है। शरीर का जन्म है, शरीर की मृत्यु है, आत्मा का न तो जन्म होता है न ही मृत्यु होती है।
जब हमें जीवन का ये पहला पाठ पढ़ने को मिल गया, आत्मा का ना जन्म है न मृत्यु है, इस सत्य का जब इंसान को बोध प्राप्त हो गया, अंतर्दृष्टि जब व्यक्ति को मिल गई, तो आओ अब हम भीतर की यात्रा में प्रवेश करते हैं, क्योंकि भीतर का अपना अद्भुत अलग आनंद है। बाहर की दुनिया अलग हो सकती है, पर भीतर की दुनिया बड़ी अद्भुत है। मेरे भाई, बाहर की दुनिया में तो आंख बंद होती है, पर भीतर की दुनिया में आंख खुल जाया करती है। बाहर की दुनिया में जब आंख बंद होती है तो उसे नींद कहते हैं, और भीतर की दुनिया में जब आंख बंद होती है उसे ध्यान और साधना कहते हैं। आओ आज हम एक नई राह पर अपने कदम बढ़ाते हैं। हमने मार्गानुसारी जीवन, भगवान श्री महावीर ने हमें दिव्य जीवन जीने का जो मार्ग दिया, हमारे तीर्थंकरों ने जो हमें पवन पवित्र जीवन जीने का मार्ग दिया, हमें अनासक्त कर्म योगी बनने का जो मार्ग दिया, आज मैं अगला कदम आपका बढ़ा रहा हूं और वो है, आज हम तय करें हम भीतर की यात्रा करेंगे। मेरे भाई, इंसान के पास दो विकल्प है, या तो वो चंद्रलोक की यात्रा करे या वो अंतरलोक की यात्रा करे। मैं आपको इतना सा फर्क बता दूं, जब इंसान ने चंद्रलोक की यात्रा की तो आते समय मिट्टी का ढेला लेकर आया, पर जब इंसान अंतरलोक की यात्रा करता है तो भीतर से आते समय मुक्त हीरे लेकर आता है, मोक्ष और मुक्ति लेकर आता है, कोई तीर्थंकरत्व और अरिहंत लेकर आता है। चंद्रलोक की यात्रा हमें मिट्टी के ढेले दे सकती है, पर कौन सी अंतरलोक की यात्रा? कौन सी यात्रा? अंतरलोक की यात्रा, भीतर की यात्रा, भीतर में उतरने की यात्रा, भीतर के आनंद की यात्रा। अरे कभी शांति के पलों में पंद्रह मिनट आंख बंद करके बैठा भी करो, आती जाती श्वासों पर ध्यान भी केंद्रित किया करो, अपने मन की चित्त की वृत्तियों पर अपने अंतर्दृष्टि केंद्रित किया करो। ओ विचार आ रहे हैं, विचार जा रहे हैं, ऐसा लगता है जैसे नदी में पानी के जहाज आ रहे हैं, जा रहे हैं, नौकाएं आ रही है, जा रही है, पर इन सब के बावजूद मैं किनारे पे खड़ा हुआ इनको देखता हूं पर इनको छूता नहीं हूं। मैं इनको देखता हूं पर इनसे जुड़ता नहीं हूं। जब व्यक्ति के भीतर साक्षित्व की साधना सकती है, जब व्यक्ति के भीतर विपश्यना, विपश्यना का मतलब क्या होता है? विपश्यना का मतलब होता है ध्यान पूर्वक देखना, जुड़ना नहीं, केवल देखना, सिर्फ सिर्फ देखना, मात्र देखना जब होता है तब महावीर की साक्षित्व उतर कर आता है और तब बुद्ध की विपश्यना उतर कर आती है। क्या? जब सिर्फ इंसान देखता है, मेरे भीतर विचार आ रहे हैं, मैं आते हुए को रोकता नहीं हूं, जा रहे हैं जाते हुए को रोकता नहीं हूं, मैं केवल दृष्टा भाव में हूं, मैं केवल साक्षी भाव में हूं। अंतस के आकाश में चुप बैठा वह कौन, और गीत शून्य के गा रहा महागुफा में मौन। जो अंतस के आकाश में बैठकर भीतर की शांति और अलख जगाकर अंतर्दीप जलाकर भीतर में उतरकर अपने आप को पहचानने की कोशिश करता है। मेरे भाई, मैं आपको बता दूं, दुनिया में धर्म करने का जो सबसे सरल मार्ग है, सबसे सरल मार्ग। मुझे कोई पूछे कि साहब मुझे धर्म करना है, अध्यात्म में जीना है, आत्म साधना करनी है, मुझे मुक्ति की राह पर चलना है, मुझे मोक्ष की ओर अपने कदम बढ़ाने हैं, मुझे निर्वाण की यात्रा करने के लिए अपने कदम बढ़ाने हैं, तो दुनिया का सबसे सरल मार्ग कौन सा हो सकता है? मैं बताता हूं, दुनिया का सबसे सरल अगर कोई धर्म का मार्ग है तो वो ध्यान है। इसके लिए कहीं जाना नहीं है, इसके लिए कुछ करना नहीं है, जो कर रहे हो उससे भी मुक्त हो जाना है। न कुछ करना है, न नहाना है, न धोना है, न कपड़े बदलना है, न चंदन घिसना है, न फल लाने हैं, न मिठाइयां लानी है, न कहीं जाना है, न टिकट बुक करानी है, न कहीं कुछ करना है, न साथ में टिफिन लेके चलना है, कुछ भी नहीं करना है। आप जहां बैठे हैं, बेवजह विकल्पों में जीने की बजाय, बेवजह विचार संकल्पों में जीने की बजाय, बेवजह अंतर्मन में ऊहापोह करने की बजाय, बेवजह इधर उधर की बातें करने की बजाय, बेवजह तेरी मेरी करके कर्म बांधने की बजाय, बेवजह इधर उधर की एक दूसरे के घरों के जिक्र करके उनके घर में बातों को, छिपी हुई बातों को सुई ले ले करके उघाड़ने की बजाय, अच्छा होगा अब अपने जीवन को नई दिशा दो। सबकी बातें सुनी, अब मैं भीतर की बात करूंगा, अब मैं भीतर की जिंदगी जीऊंगा।